नीमच सिटी पुलिस की बड़ी कार्रवाई, बारह कुंटल डोडा चूरा के संग एक आरोपी करो गिरफ्तार। ट्रक में आलू के कट्टन के नीचे छिपा के करी जा रही हती डोडा चूरा की तस्करी। Madhya Pradesh की नीमच पुलिस ने डोडा चूरा की बड़ी कार्रवाई करी है। बारह कुंटल अवैध डोडा चूरा के संग एक आरोपी को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल करी है। आरोपी डोडा डोडा चूरा को ट्रक में आलू के कट्टन के नीचे छिपा के ले जा रहा है। तो नीमच सिटी पुलिस ने मुखबिर की सूचना पे जैतपुरा फंटे के समीप नाकाबंदी करत भय मनासा रोड पे बालाजी मंदिर के पास एक टाटा ट्रक को रोको और की तलाशी ली गई। उमें आलू के कट्टन के नीचे बल्क मात्रा में अवैध डोडा चूरा भर के ले जाओ जा रहे हो। तो पुलिस ने ट्रक में रखे भये एक सौ आठ आलू के कट्टन को हटाओ और ऊके नीचे साठ काले रंग के प्लास्टिक के कट्टन में बारह कुंटल डोडा चूरा भर के जो ले जाओ जा रहे हो तो वो पुलिस ने जब्त करो और आरोपी नाहर खां पिता अजीज खान निवासी अम्बावली जिला प्रतापगढ़ को गिरफ्तार कर। आगे के स्रोत के बारे में पता लगा रही है पुलिस। आखिर इतनी बड़ी मात्रा में आरोपी डोडा चूरा कहां से भर के लेके आओ हतो और कहां तस्करी के लाने देवे जा रहो हतो। फिलहाल पुलिस ने डोडा चूरा ट्रक सहित एक आरोपी को गिरफ्तार कर लो है और आगे की विवेचना पुलिस कर रही है। पुलिस को कहबो है कि ये मामला की तह तक जाके सभी आरोपी गिरफ्तार करे जे हो, कानूनी कार्रवाई करी जे।
हाँ ठीक है, ये सही है कि नीमच सिटी पुलिस को मुखबिर द्वारा सूचना मिली थी कि कोई संदिग्ध ट्रक जो है आइसर ट्रक में कोई संदिग्ध माल भरा हुआ है और वो राजस्थान की तरफ जा रहा है। उक्त सूचना पर पुलिस द्वारा उसको ट्रक को अपने जैतपुरा फंटे के पास में उसको रोक करके चेक किया गया है। तो उसमें एक सौ आठ कट्टे आलू के भरे हुए थे आइसर ट्रक में और उसके नीचे जो है छुपा करके साठ कट्टों में काले रंग के पॉलीथीन के बैग में करीब 12 कुंटल डोडा चूरा भरकर रखा गया था। वो वो उक्त माल जो है पुलिस ने जब्त किया है। और फिर आरोपी जो है नाहर खान पठान जो अम्बावाली का रहने वाला है, वो प्रतापगढ़ का जिले का, उसके खिलाफ उसकी गिरफ्तारी की गई है। ये माल जब्त किया जा कर के इसके खिलाफ अपराध पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया है। कहाँ से लिया माल और कहाँ किसको देने जा रहा था, उसके बाद उसके बारे में अलग से पृथक से पूछताछ की जा रही है।